तो हम लोगों के इंडिया में, वर्ल्ड में मतलब बरसों से चला आ रहा है, सेंचुरी से चली आ रही है। पर अभी कुछ सालों से जो हमारे जैसे स्टोरी टेलर्स हैं वो पेरेंट्स को, बच्चों को कहानियाँ नए तरीके से सुनाकर एक एक्साइटमेंट ला रही है। हम जैसे टेलर जा जाकर लोगों को बोल रहे हैं कि स्टोरीज़ के माध्यम से हम बच्चों को कैसे इंगेज कर सकते हैं, कैसे इंस्पायर कर सकते हैं, कैसे हम एक बदलाव ला सकते हैं सोसाइटी में। तो ये तो हम इंडिविजुअल लेवल पे कर रहे हैं, बट जब बीडीए और बकुल मिलकर एक इतना बड़ा स्टेज हम लोगों को दिया है तो एट वन टाइम हम हज़ारों हज़ारों बच्चों को रीच आउट कर पा रहे हैं। तो जब कहानियाँ सुनते हैं तो जितना मज़ा बच्चों को आता है उतना मज़ा बड़ों को भी आता है। कहानी के और आपको पता है कि इमेजिनेशन ट्रिगर होता है, बच्चे मॉरल वैल्यूज सीखते हैं, बच्चे इंस्पायर होते हैं, उनमें तरह तरह के बदलाव आते हैं। तो ये एक अच्छा चार दिन का प्लेटफॉर्म है जहां हम आशा करते हैं कि हमारी कहानियां जो है दूर दूर तक जाएंगी और कुछ एक चेंज लेके आएगी। सो हाँ, सो स्टोरीज़ में एक बहुत हीलिंग पावर होता है, राइट? स्टोरीज़ के माध्यम से आप अपने अंदर की भावनाओं को निकाल सकते हैं। क्यों हम लोगों को इलनेस होता है, क्यों डिप्रेशन होता है, क्यों सुसाइड रेट बढ़ता है, क्योंकि हम लोग अपनी हम लोग प्रॉब्लम्स बता नहीं पाते किसी को। हमारी जो कहानियाँ हैं, प्रॉब्लम्स हैं, वो अंदर ही रह जाती हैं। बट जब हम एक स्टोरी टेलर से कोई ऐसी कहानी सुनते हैं तो हमारे अंदर बदलाव आता है। अगर एक ऐसी कहानी हम मैं अगर मैं बहुत दुखी हूँ, सपोज़ मेरे घर में किसी की डेथ हुई है, और अगर एक स्टोरी टेलर एक ऐसी कहानी सुना रहा है एक कैरेक्टर की जिसने जिसके माध्यम से मुझे समझ में आया कि उस कैरेक्टर ने डेथ के सिचुएशन से कैसे डील किया, तो मुझे भी लगेगा कि हाँ, मुझे एक सीखने को मिलेगा कि हाँ, मैं भी ऐसा कर सकती हूँ। तो मेरा जो दुख है, मेरा जो डिप्रेशन है, मेरे जो लो फीलिंग्स है, वो खुद ब खुद धीरे धीरे चली जाएंगी। तो story acts like an ointment, right? एक ऑइंटमेंट के जैसे वो हील कर देती है।